Chopra education YouTube channel पर मैं Harsahay चोपड़ा आपका हार्दिक स्वागत करता हूँ। मेरे प्यारे बच्चों, आज इस वीडियो में हम चर्चा करेंगे कि NTA और CBI का reply आने के बाद में 18 जुलाई 24 को जो सुप्रीम कोर्ट का फैसला होगा तो ये किस ओर संकेत जा रहे हैं? क्या ReNEET संभव है? कितनी परसेंट पॉसिबिलिटी है ReNEET की और कितनी परसेंट पॉसिबिलिटी नहीं है? NTA के एफिडेविट को देखते हुए और CBI की रिपोर्ट को देखते हुए कितना संभव है कि ReNEET होगा या नहीं होगा, तो इसके बारे में इस वीडियो में चर्चा करेंगे। तो वीडियो में चर्चा करने से पहले जो 8 जुलाई की हियरिंग हुई थी उसमें मैंने भी एक वीडियो बनाया था और उसने सुप्रीम कोर्ट ने NTA से ये जवाब मांगा था कि हमें इन पांच पहलुओं पर विचार करने की आवश्यकता है। NTA से भी reply मांगा था और CBI से भी इन्वेस्टिगेशन की जो रिपोर्ट थी वो मांगी थी कि क्या हुआ अभी तक का इन्वेस्टिगेशन में क्या निकल के आ रहा है। तो सबसे पहले जो उन्होंने पांच पॉइंट्स बताए थे, जो पांच पहलुओं पर विचार करने के लिए बोला था, उसमें सबसे पहला पॉइंट ये है कि CBI को ये बोला गया था कि आप अपनी जो इन्वेस्टिगेशन रिपोर्ट है वो सुप्रीम कोर्ट को आप पेश करें। तो CBI ने सुबह साढ़े नौ बजे 11 जुलाई को ये सुप्रीम कोर्ट को पेश कर दी थी। हालांकि ये एक बंद लिफाफे में सीजेआई के पास ये रिपोर्ट प्रस्तुत की गई थी, लेकिन सोर्स के अकॉर्डिंग इस रिपोर्ट में ये कहा गया है कि ये जो पेपर है वो लोकल अभी लीक हुआ है, ये मास लेवल पर लीक नहीं है, ये पटना के एक ही सेंटर पर लीक हुआ है, ऐसा उस रिपोर्ट में कहा गया है सोर्सेज के मुताबिक। तो ये तो CBI की ओर से reply आ गया है और मैंने आपको वीडियो में यही बताया था कि इसमें जो CBI का रिपोर्ट है वो बहुत ही महत्वपूर्ण है, क्योंकि केस में पिटिशनर पिटिशनर और रिस्पोंडेंट दो पार्टी होती हैं और वो दोनों अपना अपना पक्ष रखती हैं। तो इसमें जो तीसरी पार्टी होती है, जो इन्वेस्टिगेटिंग एजेंसी होती है, उसका अहम रोल होता है। तो CBI ने जो अपनी रिपोर्ट पेश की है उसमें यही महसूस हो रहा है कि उन्होंने ये कहा है कि ये पेपर मास लेवल पर लीक नहीं हुआ है। तो ये तो था फर्स्ट पॉइंट जो CBI के लिए था। अभी दूसरे पॉइंट की बात करते हैं, हम दूसरे पहलू की बात करते हैं जिसमें कोर्ट ने NTA से ये कहा है कि आप ये डिस्क्लोज करें, आप ये डिस्क्लोज करें कि आपने ये paper leak का जो आइडेंटिफिकेशन का स्टेप लिया है वो कैसे आइडेंटिफाई किया है और कितने सेंटर्स पर ये कितनी मात्रा में paper leak हुआ है, इसकी मोडालिटीज क्या है paper leak की, किन किन को इससे फायदा पहुंचा है। तो ये इसमें कहा गया था NTA को। तो NTA ने इसके बारे में ये reply दिया है कि ये जो paper leak है ये मास लेवल पर नहीं हुआ है, ये पटना के एक ही सेंटर पर लीक हुआ है और इसमें जो paper leak हुआ है वो एक ही जगह हुआ है, ज्यादा स्टूडेंट को इसमें फायदा नहीं मिला है। और इसकी जो CBI जाँच है वो बैठा दी गई है, CBI इसकी जाँच कर रही है और ये पेपर मास लेवल पर लीक नहीं हुआ है, यही NTA ने कहा है जो CBI ने कहा था। तो दूसरे पहलू में भी NTA ने ये कहा है जो CBI ने कहा था कि ये paper leak हुआ नहीं है, इतना मैस मास लेवल पर ये paper leak नहीं हुआ है इसमें। इसके बाद में जो तीसरा पहलू था उसमें कोर्ट ने NTA को ये कहा था, यूनियन government और NTA को ये कहा था कि ये जो paper leak हुआ है क्या इंटरनेट पर लीक हुआ है और सोशल मीडिया में ये भारी तादाद पर लीक हुआ है। तो NTA ने कहा है कि ये इंटरनेट पर लीक नहीं हुआ है, जो टेलीग्राम का जो वीडियो है वो वीडियो फेक है, ऐसा कोई वीडियो जारी नहीं हुआ है और इस वीडियो के साथ में छेड़छाड़ की गई है, इसमें एडिटिंग की गई है, इसकी डेट को एडिट किया गया है। तो ये तीसरे पहलू पर कहा है NTA ने। अब बात करें हम फोर्थ पॉइंट की, यानी कि चौथे पहलू की बात करें तो इसमें government ने ये कहा था कि ये जो Result डिक्लेयर होने के बाद Counselling तक का प्रोसेस है ये क्या है, ये कैसे कैसे कर सकते हैं। सुप्रीम कोर्ट का कहना ये था कि अगर किसी स्टूडेंट का हम admission भी कर लेते हैं तो क्या उसको बाद में हटाया जा सकता है, और हटाते हैं तो बाकी स्टूडेंट को नुकसान होगा या नहीं होगा। तो NTA का कहना ये, ओ, सॉरी, सुप्रीम कोर्ट का ये कहना था। सुप्रीम कोर्ट ने इसी विषय के बारे में NTA से पूछा था, तो NTA ने इसका reply दिया है कि इससे किसी भी स्टूडेंट को कोई नुकसान नहीं होता है। Result आने के बाद में, अभी Result आ चुका है और Counselling जुलाई के थर्ड वीक में स्टार्ट हो जाएगी। Counselling के फोर राउंड्स होंगे, उसमें टू राउंड अपग्रेडेड राउंड होते हैं, यानी कि दो राउंड में seat को अपग्रेड अपग्रेड किया जाता है और तीसरे राउंड में फाइनल admission होता है। यानी कि दो राउंड में अगर कोई स्टूडेंट अनऑथराइज तरीके से admission भी लेता है तो उसको बाहर निकालने पर तीसरे राउंड में स्टूडेंट को फिर से चॉइस फिल करने का मौका दिया जाता है, इसलिए किसी भी स्टूडेंट को कोई नुकसान नहीं होता है इसमें। तो चौथे पहलू पर यही कहा है NTA ने। इसके बाद में अगर फिफ्थ पॉइंट की बात करें तो पांचवें पॉइंट पर सुप्रीम कोर्ट ने यह पूछा था कि आप कैसे इंश्योर करवाओगे इन स्टूडेंट्स को, कैसे इंश्योर करोगे कि आगे आने वाले टाइम में ऐसी कोई गलतियाँ नहीं होंगी, ऐसा paper leak नहीं होगा जो इस बार हुआ है। कैसे आप विश्वास दिलाओगे स्टूडेंट्स को और इसके लिए आप क्या तरीका अपना रहे हैं। तो इसके लिए NTA ने कहा है कि हमने सेवन सदस्यीय कमेटी बनाई गई है वो और वो इस विषय पर जाँच कर रही है कि इसके लिए आगे क्या किया जाए ताकि paper leak की ऐसी घटनाएँ ना हो। तो इन सब के reply आ चुके हैं। अभी मैं आपको एटीन्थ जुलाई को होने वाली कार्रवाई के बारे में मैं अपने विचार बता देता हूं। तो 18 जुलाई को जो कार्रवाई होगी उसमें मेरा ये मानना है कि जो ReNEET के चांसेज हैं वो अभी 20 परसेंट ही हो गए हैं, यानी कि 20 परसेंट ReNEET हो सकता है और 80 परसेंट ReNEET नहीं हो सकता है। इसका रीजन ये है कि कोर्ट को चाहिए तथ्य, कोर्ट को साक्ष्य चाहिए, कोर्ट को सबूत चाहिए, और वो सबूत अभी CBI के भी सबूत यही कह रहे हैं कि ये मास लेवल पर लीक नहीं हुआ है और NTA तो ये पहले कह ही रहा है।
तो इसमें ऐसा महसूस हो रहा है, मेरे को ऐसा लग रहा है, ये मेरा मानना है, मैं पहले नहीं बता रहा आपको कि यही डिसीजन देगा कोर्ट, क्योंकि कोर्ट सुप्रीम पावर है, वो कुछ भी डिसीजन दे सकता है, लेकिन ये मेरी राय है कि ये 20 परसेंट री नीट के चांसेज हैं 80 परसेंट री नीट के चांसेज नहीं हैं। अभी इसमें काफी सारे स्टूडेंट मेरे से नाराज होंगे, लेकिन सत्यता मैं अपने विचार आपको बता रहा हूं, सभी के अपने अपने विचार होते हैं। और अगर इसमें ReNEET होता है तो स्टूडेंट को पढ़ाई अभी जारी रखनी चाहिए। मैं शुरू के हर एक वीडियो में यही बोलते आ रहा हूं कि आपको पढ़ना जरूरी है, पढ़ने से आपको कोई नुकसान नहीं है। यही स्टडी आपको फर्स्ट ईयर में काम आएगी, admission हो जाता है, ReNEET नहीं होता है तो अगर ReNEET होता है तो ये आपके फर्स्ट ईयर में, सॉरी कोचिंग क्लासेज में NEET 25 के लिए ये काम में आएगी ये स्टडी। तो आपको कंटिन्यू उसी तरह से पढ़ाई करनी है जिस तरीके से आप अभी तक पढ़ते आ रहे हैं। हर एक स्टूडेंट को अभी एटीन्थ जुलाई तक पढ़ना है, चाहे वो सिलेक्शन रेंज में हो चाहे वो सिलेक्शन रेंज में नहीं हो। तो ये मेरे अपने विचार थे, बाकी देखते हैं सुप्रीम कोर्ट का एटीन्थ जुलाई को जो भी डिसीजन रहेगा मैं आपको इन्फॉर्म कर दूंगा। तो मिलते हैं नई अपडेट के साथ नए वीडियो में, आपसे फिर से मुलाकात होगी। तब तक मैं Harsahay चोपड़ा आपसे लेता हूं विदा। जय हिंद।